नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। हमारे सभी व्यूअर को रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं। अब चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। Bihar के 9 जिलों में 25 अगस्त तक तेज बारिश के जताए गए आसार। एक अड़े मार्ग में सीएम नीतीश से मिले आरसीपी सिंह। स्वास्थ्य विभाग ने दूसरी डोज के लिए अलग काउंटर बनाने का लिया फैसला। कल से पटना के सभी कोर्ट में होगी फिजिकल और वर्चुअल हियरिंग। आखिरकार ठीक हो गया बिजली विभाग का सर्वर। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के सिवान जिले में है भाई और बहन का अनोखा मंदिर। आज Bihar समेत पूरे देश में रक्षाबंधन का त्योहार मनाया जा रहा है। यह त्योहार हिंदुओं के अलावा कई दूसरे मतों को मानने वाले परिवार भी मानते हैं। हालांकि इस पर्व को लेकर कई कथाएं आज भी सुनने में मिलती है। यह पर्व भाई और बहन के प्रेम और समर्पण का प्रतीक माना जाता है। ऐसे मौके पर आपको एक ऐसे मंदिर के बारे में बताने वाले हैं जो केवल भाई और बहनों के लिए ही समर्पित है। यह मंदिर है सिवान जिले के दरौंदा प्रखंड के भीखाबांध गांव में। यहाँ पर विशाल मेला भी लगाया जाता है। कोविड-19 की तीसरी लहर को लेकर इस बार प्रखंड के इस ऐतिहासिक भैया बहन मंदिर में लगने वाले मेले को नहीं लगाया गया। फिर भी रविवार को भैया बहन के अटूट प्रेम की पूजा शारीरिक दूरी के साथ होने की संभावना पहले से ही जताई गई थी और ऐसा हुआ भी। Bihar के 9 जिले में 25 अगस्त तक तेज बारिश के जताए गए आसार। Bihar के कई जिलों में बीते कई दिनों से बारिश लगातार देखने को मिल रही है। वहीं मौसम वैज्ञानिकों की माने तो Bihar के उत्तरी भाग में 25 अगस्त तक भारी बारिश के ही आसार जताए गए हैं। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के विज्ञानी आरती गुप्ता का कहना है कि वर्तमान में मानसून राजस्थान के बीकानेर, सवाई माधोपुर, जमशेदपुर, बालासोर होते हुए बंगाल की खाड़ी तक गुजर रहा है। इस क्षेत्र में आने वाले इलाके में बारिश हो रही है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो 25 तारीख तक उत्तर Bihar के पश्चिमी चंपारण, अररिया, पूर्णिया, किशनगंज, सुपौल, सीतामढ़ी, मधुबनी, शिवहर और दरभंगा में अधिक बारिश के आसार हैं। केंद्रीय सहकारी बैंक लिमिटेड अकोला जिला में निकाली गई रिक्तियां। केंद्रीय सहकारी बैंक लिमिटेड अकोला जिला ने जूनियर क्लर्क के कुल मिलाकर 100 पद पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास स्नातक में डिग्री होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख 4 सितंबर 2021 तक आधिकारिक वेबसाइट www.akoladccbank.com पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए वेब लिंक से जाकर ले सकते हैं। स्वास्थ्य विभाग ने दूसरी डोज के लिए अलग काउंटर बनाने का लिया फैसला। Bihar में कोविड-19 के मामलों में भले ही गिरावट देखने को मिल रही हो, लेकिन Bihar सरकार की यही कोशिश है कि टीकाकरण के मामलों में लगातार बढ़ोतरी की जाए। यही कारण है कि Bihar स्वास्थ्य विभाग ने दूसरी डोज के लिए अलग से काउंटर बनाने का फैसला लिया है। इसके तहत स्वास्थ्य विभाग ने कोरोना टीकाकरण अभियान के तहत संचालित करीब 3000 टीकाकरण केंद्रों में दूसरी डोज के लिए अलग अलग काउंटर बनाने का निर्णय लिया है। स्वास्थ्य विभाग के आधिकारिक सूत्रों ने बताया है कि टीकाकरण अभियान के तहत टीका दिए जाने के क्रम में टीके की पहली और दूसरी डोज लेने वालों के बीच भारी अंतर को दूर करने को लेकर यह निर्णय लिया गया है। राज्य में 16 जनवरी 2021 से कोरोना टीकाकरण अभियान संचालित किया जा रहा है। आपको बता दें कि राज्य में अब तक कोरोना टीकाकरण अभियान के तहत 2.69 करोड़ व्यक्तियों को कोरोना टीका की पहली डोज दी जा चुकी है।
जबकि कोरोना टीके की दूसरी डोज लेने वाले व्यक्तियों की संख्या मात्र 52.52 लाख है। Bihar में 14 महीने बाद आए 10 से कम मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार शनिवार को 14 महीनों के बाद कोविड-19 के सबसे कम मामले सामने आए हैं, जिसके तहत राज्य में 31 जिलों में एक भी मामले की पुष्टि नहीं हुई है। बाकी 7 जिलों में 8 नए संक्रमितों की पहचान हुई है। पूर्वी चंपारण में सर्वाधिक 2 नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है, जबकि पटना, भोजपुर, नालंदा, सहरसा, समस्तीपुर और सीतामढ़ी में एक एक नए मामले सामने आए हैं। वहीं स्वास्थ्य विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटे में राज्य में 1,13,198 सैंपल की कोरोना जांच की गई। वहीं पिछले 24 घंटे में राज्य में 32 कोरोना संक्रमित मरीज इलाज के बाद स्वस्थ हो गए हैं। राज्य में कोरोना संक्रमितों के स्वस्थ होने की दर 98.63% दर्ज की गई है। राज्य में वर्तमान में कोरोना के 146 सक्रिय मरीज इलाजरत हैं। Bihar के बक्सर और कैमूर में बनेगा देश का पहला चावल और साइलो गोदाम। Bihar के बक्सर और कैमूर में देश का पहला चावल का साइलो गोदाम बनने वाला है। यह गोदाम 11 एकड़ में बनेगा। इस पर 33 करोड़ की लागत आने का अनुमान है। 12,500 मीट्रिक टन की क्षमता होगी। साथ ही दोनों जगहों पर गेहूं का 37,500 मीट्रिक टन की क्षमता का साइलो गोदाम बनेगा। साइंटिफिक तरीके से बनाए जाने वाले इस गोदाम में रखा गया अनाज वर्षों बाद भी खराब नहीं होगा। यह जानकारी केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण प्रणाली तथा पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने दी है। कल से पटना के सभी कोर्ट में होगी फिजिकल और वर्चुअल हियरिंग। कोविड-19 के मामलों में आ रही गिरावट के साथ ही सभी कामों को पहले की तरह सामान्य रूप से किए जाने की पहल शुरू कर दी गई है। इसी कड़ी में पटना जिला एवं सत्र न्यायाधीश सुनील दत्त मिश्रा ने पटना जिले के Patna civil court, Danapur civil court, Patna city civil court, Barh court, Masaurhi court और पालीगंज कोर्ट में फिजिकल और वर्चुअल मोड से न्यायिक कार्य और मुकदमों की सुनवाई करने का आदेश जारी किया है। इतना ही नहीं, उन्होंने कोविड-19 गाइडलाइन का कोर्ट परिसर में सख्ती से पालन करने का आदेश भी दिया है, जिसके परिणाम स्वरूप सभी जिले के सभी 94 कोर्ट में 23 अगस्त से लेकर 30 सितंबर 2021 तक फिजिकल सुनवाई के लिए तारीख जारी कर दी गई है। जिस कोर्ट में फिजिकल सुनवाई होगी उस कोर्ट में वर्चुअल सुनवाई नहीं होगी और जिस कोर्ट में वर्चुअल सुनवाई होगी उस कोर्ट में फिजिकल सुनवाई नहीं होगी। आखिरकार ठीक हो गया बिजली विभाग का सर्वर। बिजली कंपनी का सर्वर बीते 23 दिनों से खराब चल रहा था, लेकिन अब जाकर उसे ठीक कर लिया गया है। RAPDRP server की तकनीकी गड़बड़ी को ठीक करने के साथ ही उपभोक्ताओं को बड़ी राहत मिली है, जिसके तहत सर्वर ठीक होते ही पेमेंट का काम शुरू कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बिजली कंपनी का सर्वर 29 जुलाई से ही खराब हो गया था और उसको लेकर लगातार कंपनी की तरफ से तकनीकी गड़बड़ी दूर करने के प्रयास जारी थे। हालांकि अब सर्वर ठीक कर दिया गया है। बिजली कंपनी मुख्यालय के GM राजस्व अरविंद कुमार के मुताबिक सर्वर से जुड़े उपभोक्ताओं को सभी सुविधा को बहाल कर दिया गया है। सुविधा ऐप के माध्यम से नए कनेक्शन के लिए आने वाले आवेदन को भी जल्द निपटा लिया जाएगा। इसके साथ ही जिन उपभोक्ताओं ने अभी तक ऑनलाइन अपना बिजली भुगतान नहीं किया है वो अगले 10 दिनों में बिजली बिल का भुगतान कर छूट का फायदा उठा पाएंगे। आज Bihar समेत पूरे देश में मनाया जाएगा रक्षाबंधन का पवित्र त्योहार। आज Bihar समेत पूरे देश में भाई बहन के पवित्र त्योहार रक्षाबंधन को मनाया जा रहा है। आज सावन पूर्णिमा के मौके पर देश भर में रक्षाबंधन की धूम देखने को मिल रही है। इस बार रक्षाबंधन के दिन भद्रा का साया नहीं रहने से पूरे दिन राखी बांधी जा सकती है।
घनिष्ठ नक्षत्र और शोभन योग के साथ श्रावणी पूर्णिमा होने से उस दिन की महत्ता और ज्यादा बढ़ गई है। ग्रह नक्षत्रों के इस सुगम संयोग में राखी बांधने से ऐश्वर्य और सौभाग्य की वृद्धि होती है। ज्योतिष जानकारों की माने तो रक्षाबंधन पर चंद्रमा कुंभ राशि में मौजूद रहेंगे और गुरु भी किसी राशि में वक्री चाल में उपस्थित होंगे। रक्षाबंधन के दिन तीनों ग्रहों का ऐसा संयोग 474 साल के बाद बन रहा है। 474 साल बाद रक्षाबंधन घनिष्ठ नक्षत्र में और सूर्य, मंगल और बुध का सिंह राशि में विद्यमान रहने पर यह पर्व मनाया जाएगा। वशिष्ठ नारायण सिंह और उपेंद्र कुशवाहा ने की मुलाकात। हाल ही में जदयू के संसदीय दल के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह से मुलाकात की थी, जो उसके बाद बीते दिन वो वशिष्ठ नारायण सिंह से मुलाकात करने पहुंचे। मुलाकात के बाद वशिष्ठ नारायण सिंह ने कहा कि उपेंद्र कुशवाहा से पुराना संबंध है, वो मेरे स्वास्थ्य को लेकर हमेशा चिंतित रहते हैं। हालांकि जानकारों की माने तो इन दोनों की मुलाकात को 29 तारीख को होने वाली राष्ट्रीय परिषद की बैठक से जोड़कर देखा जा रहा है, लेकिन इन दोनों ही नेताओं ने इस तरीके की किसी भी कयास का खंडन किया है। उपेंद्र कुशवाहा की माने तो यह राष्ट्रीय परिषद की बैठक एक रूटीन कार्यक्रम है। उन्होंने साफ कहा है कि मैं दूसरी पार्टी में रहने के बावजूद भी वशिष्ठ नारायण सिंह से मिलता रहता हूं। यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के गुजर जाने पर राज्यपाल और सीएम ने जताया शोक। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके कल्याण सिंह ने बीती रात दुनिया को अलविदा कह दिया है, जिसके बाद Bihar में भी शोक संवेदनाओं का दौर जारी है। इसी क्रम में मुख्यमंत्री Nitish kumar ने पूर्व राज्यपाल और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के गुजर जाने पर गहरी शोक संवेदना व्यक्त की है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि स्वर्गीय कल्याण सिंह एक प्रख्यात राजनेता थे, देश की राजनीति में उनका बहुमूल्य योगदान है। स्वर्गीय कल्याण सिंह जी के साथ मेरा आत्मीय संबंध और उनसे दिल्ली यात्रा के क्रम में प्रायः मुलाकात हो जाती थी। उनके निधन से न केवल उत्तर प्रदेश बल्कि पूरे देश की राजनीतिक और सामाजिक क्षेत्र में अपूर्णीय क्षति हुई है। वहीं Bihar के राज्यपाल फागू चौहान ने भी उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के निधन पर शोक और गहरी संवेदना व्यक्त की है। 23 अगस्त से शुरू होगी गंगा आरती। पटना के गांधी घाट की गंगा आरती काफी मशहूर है। हालांकि कोविड-19 और बाढ़ के कारण इस आरती पर ग्रहण लगता रहा है, जिसके बाद अब एक बार फिर से 23 अगस्त से गंगा आरती की शुरुआत होने वाली है। जानकारों की माने तो गंगा नदी के जलस्तर में कमी आ रही है और लोकसभा सदस्यों के दौरे को देखते हुए पर्यटन विभाग ने फैसला लिया है कि 23 अगस्त से गंगा आरती की शुरुआत हो जाएगी। इस बाबत Bihar के पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है और कहा है कि लोकसभा सदस्यों की एक टीम Bihar में जल परियोजना का निरीक्षण करने आ रही है। लोकसभा के सदस्यों ने गंगा आरती देखने की इच्छा जताई है, इसलिए गांधी घाट की ऊंचाई वाले स्थानों को चिन्हित करते हुए गंगा आरती की व्यवस्था करने के लिए विभागीय अधिकारियों को कह दिया गया है। एक अने मार्ग में सीएम नीतीश से मिले आरसीपी सिंह। इन दिनों केंद्रीय इस्पात मंत्री आरसीपी सिंह Bihar दौरे पर है। हालांकि लंबे समय से उनके दौरे के बावजूद उनकी मुलाकात मुख्यमंत्री Nitish kumar से नहीं हुई थी, लेकिन बीते दिन आखिरकार केंद्रीय इस्पात मंत्री और जदयू के पूर्व अध्यक्ष आरसीपी सिंह ने मुख्यमंत्री Nitish kumar से मुलाकात की। बताया जा रहा है कि दोनों नेताओं के बीच कई मुद्दों पर बातचीत हुई है। हालांकि क्या बात हुई है ये खुलासा अभी तक नहीं हो पाया है, लेकिन मुलाकात को लेकर सियासी गलियारे में हलचल तेज हो गई है। बता दें कि 16 अगस्त को केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह का Bihar आगमन हुआ है। इस दौरान वो Bihar के अन्य जिलों की यात्रा भी कर चुके हैं। राजधानी पटना में केंद्रीय मंत्री बनने के बाद उनकी पहली मुलाकात हुई है और इसके साथ ही कार्यकर्ताओं ने भी उनके आने के बाद उनका भव्य स्वागत किया था। उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने समस्तीपुर को दी कई सौगातें। जब से उद्योग विभाग की जिम्मेदारी मंत्री शाहनवाज हुसैन ने संभाली है, तब से Bihar में उद्योग की आंधी लाने की प्रक्रिया उन्होंने शुरू कर दी है। और ऐसा हम और आप इसलिए कह सकते हैं क्योंकि बीते कई दिनों से लगातार उद्योग मंत्री ने कई सारे उद्योग की सौगात दी है और कई फैक्ट्रियों का उद्घाटन भी किया है। इसी कड़ी में Bihar के उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन ने शनिवार को समस्तीपुर में एक नहीं बल्कि दो नई नई सौगात दी। रोसड़ा के मिर्जापुर में बम्बू क्राफ्ट यानी कि बांस और बेंत से उत्पाद बनाने की कला के प्रशिक्षण कार्यक्रम का शुभारंभ किया, तो पूसा रोड स्थित खादी ग्राम उद्योग समिति संस्थान का निरीक्षण करने के साथ ही यहां खादी सूत कताई प्रशिक्षण कार्यक्रम भी की। इसके साथ ही Bihar में उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने समस्तीपुर के खजूरी इलाके में नारायण फूड इंडस्ट्री की अत्याधुनिक आटा फैक्ट्री का भी उद्घाटन किया। IPL के बाद Mahendra Singh Dhoni उठा सकते हैं ये बड़ा कदम। Mahendra Singh Dhoni क्रिकेट के मैदान के साथ साथ बाहर भी चर्चा का पात्र बने रहते हैं। हालांकि जल्द ही Mahendra Singh Dhoni अपने प्रशंसकों को IPL के दौरान नजर आने वाले हैं। वहीं IPL के बाद उनकी नई पारी को लेकर अभी से ही चर्चाएं शुरू हो गई है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक धोनी एक बार फिर से सुनहरे पर्दे पर वापसी कर सकते हैं। इस बात के संकेत उनकी पत्नी साक्षी ने भी दिए हैं। दरअसल Mahendra Singh Dhoni ने धोनी एंटरटेनमेंट नाम की एक प्रोडक्शन कंपनी का निर्माण किया था। अब धोनी इसे आगे ले जाना चाहते हैं। इसको लेकर पत्नी साक्षी ने एक युवा लेखक से उनकी अप्रकाशित किताब के राइट्स हासिल किए हैं। इस किताब को लेकर जल्द ही एक वेब सीरीज बनाई जा सकती है। इसके साथ ही Mahendra Singh Dhoni एक और ब्रांड के एम्बेसडर बन गए हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar में कोविड-19 के मामलों में आ रही गिरावट का अहम कारण क्या हो सकता है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।